Hello friends, समस्तं कू आज रो क्लास कू स्वागत आज आमें SSB PGT Political Science Syllabas रिथिवा दुईटी पार्ट में ध्यरू सेकंड पार्ट रिथिवा फास्ट पॉइंट देट इज आइडिलोजिकल बेसेस अफ इंडिन कंस्टिटूशन स्वंपर करे डिटेल्ड एनालिसिस करिवा दिस इस फास्ट लेक्शर ओफ सेकंड पार्ट सिलाबस तरनो आज रो क्लास समुदा रो सेकंड पार्ट थिवा समस्त पॉइंट पाईं कोट यह फाउंडेशन क्लास अबाको जाऊची तरनो समस्तों को रिक्वेस्ट एटेंटिवली वीडियो को देखिवे लास्ट जाए एबं जो पॉइंट सगुड़ी को रही चे ताको नोट करिवे करना एब्री पॉइंट रेगोए बहुत गुड़ाई कोश्चे नहीं परिवो तरनो समस्ते gide to be very attentive throughout the class So, let's start our first slide Yes! Ideological basis of Indian Constitution भारतियar swami dhanra ideological basis ko अलचन करिवे पॉरबरु Let us understand what is Constitution Constitution is the supreme law of India No one is above the Constitution, no one should be devoured from the provisions of the Constitution से जणे साधर्ण जणता हुएंतु, किमबा जणे उच्च पदाधिकरी व्यक्ति हुएंतु केही मध्य सम्मिधान उपरे नाहंती, उर्धरे नाहंती किमबा केही मध्य सम्मिधान निति नियम मठारू बंचीत हेवे नाहीं एई अधिकार आमोकु मिली छी, तेबे, Constitution is the written document भारतिय विथिविवस्थावन उचरे, भारतर सम्मिधान उजी एक लिखीत दलिल एक लिखीत निति नियम और समाहार जऊथिरे कि भारत और नागरिक मायन निजे निचकु पोरिचाले दे करंदी So the Constitution of India is very unique in its content एहा स्वतंत्र आटे, very unique आटे, अन्यकाशे तो प्राय मिशे नहीं तारा content रे बंग तारा spirit रे जोदियो, it has been borrowed from various kinds of sources तथापे, तथापे, it has its distinct feature It is known for its distinct features, it is well known for its uniqueness However, आमें देखीचे, जे मुलो सम्मिधान उणिशापचास मसी हरे ग्रुहीत हेवा परे बहुत थरा भारत्र सम्मिधान को संश्वतित करा जाईची, that is 42nd Amendment, 44th Amendment, 73rd Amendment, 74th Amendment ता सत्वे, जोदियो किछीटा परिवर्थी थेईची यही सब आटे, तथापी आजी मध्य भारत्र सम्मिधान रो तारा युनिकनेस जाहर होईची 25th ताहा बिश्व दर्बार रे परिजिता, त्रणु आमें गोटे कथा एठी मुन रख्यवा उच्ची जे 1973 रे गोटे केस एतला किसवरन्द भारती केस, जो तरे कि सुप्रीम कोट्व इंडिया आमुको निर्दिर्श देले, जे 368 आटिकल अनुसरे भारत्र मुळ विद अनुसरे परिजिता, त्रणु आटिकल अनुसरे भारत्र मुळिक जाहर होईची सम्मिधान रो वैसिस्ट्य, ताको परिजबर्ति कराजी परिवा नाहीं, एड़ा 73 मसीहर आसीला ता परोठु भारत्र सम्मिधान एतेटा परिवर्तित है नाहीं, ताहले देखिवा कॉण आनुसरे अटर इडिलोज के पेसे सरोईची कौव कौव जिन्सव पहामे गर्भा करिया उचित, कौव कौव जिन्सव आमो सम्मिधान कू सरा पृति विरसमिधान मनना को ठरू, आटरू, सेपरेट कोरे, वात पर उनिकनेस आट परोठिटिउच्टिउच्टिउच्टि अदियों बहुत बड़ा लिखीत दलिल थेला किंतो जथर वड़े आमें कॉरेंट सिच्छन को था अरलो चना करूछे कॉरेंट सिचुएशन रे आमें 448 आर्टिकिल्स, 25 पार्ट्स, 12 सेडूल्स इस वामें देखिवा तोने सबु एवर ग्रोइंग आमें जद्या आप दसवर्स परे आलोजना करीवा थायले होई तो आज संख्या आहरी बढ़ी जाई धाई परे कारण बिभिन्न समयरे भरतर स प्रट्वर बांट नेहे तो परे नेहें किया थायले सेडूल्स, 22 पाठि यहा तिला प्र्तवान बढ़ी फटिकिर 25 पार्ट्स इसलड़ एव एव एट चीडुली जातिला परे जाई थायले सेडूल में घिडूल्स आई तो आज सेडूली आमें देखिवा जे आमेर because of the geographical feature of India because of the historical background of India geographical feature अमेदे खुचु भारत रे unity in diversity रहिची various diversities are there are various kinds of cultures various kinds of people various kinds of languages various kinds of in every way we are different but still we are united तनु अमेदे रे geographical difference रहिची cultural difference रहिची historical background कता जदे आमेदे कहिवा ताले आमरो history रे यत्त बड़े Britishers माने आमकु सासन कोरीचिंती बहुत बर्ष धरी तांकर प्रभाब मध्या आम हिस्टोरीकल इफेक्ट बड़ीची तात संगे संगे जो Britishers माने तिलाश रमरे in Government of India Act 1935 अश्ची तार प्रभाब मध्या इंडियन कंस्टिटुशन बड़ीची that's why it is so large यपां जो गोट्टे कहा हुची unique constitution कारण आमरो के वड़ गोट्टे यही constitution अशी सारा भारत फाइ single constitution that is called unique constitution सेटा मध्या कोट्टे कारण आमरो Indian constitution so large बर्ड़े प्रभाब मध्या कारण इंडियन कंस्टिटुशन इंडियन किता मेंदरू बड़े आपसंथि मध्या इंडियन किता है यवाँ आगुटिक अन्यों किचितिले we have to make it specify that what is the answer then second point that is blended of blending of rigidity and flexibility blending means mixing हाँ भीक है रिज़िटी ए फ्रसक्षिबिलिटी ती है आइदर रिज़िड नार्फ रिचिबल यस नाइदर रीज़िड नार्फ्लेक्जिबल यस सो अमे दैकूचू पिछिड अतिकी लें था जोजिन सगुडिक को में सिंपल मेजरीटे द्वारा मधिया में परिवर्थित करी परिवा इंग आवरी किछी जो थे पहीं आमको स्पेशाल मेजरीटी दरकर परलाइबेंटर जयत्ती की मेंबर्स नसे मानं कर तू थार्ड मेंबर्स प्रेजंट अन भुटिंग दरकर ता संगे संगे हाप अप अप आवर्स प्रेज इस प्रेज़ इस प्रेज़ अथ कर दो को सैंपल लाओ फ्रेल नौल थे प्लेटी इस मिंचेर अप और गादू थेक स्टिश तर्ड़ थार घ्रडू न स्परेंदर श्रू इंपरेंटी एं रुटिशन इस अ वरूड को सी फिरूड एंगे स्थानौ constitution makers, has followed United States constitution, they have followed British constitution, Irish constitution, Canadian constitution, Australian constitution, yes, OEMR constitution, French constitution, South African constitution, Japanese constitution, को को जा करू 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 आच्ची ताहता में detail आलोचना करीबा पच्छरे किन्तो अम्म को जानिबा उचित जे आवर constitution जे आवर constitution is not the indigenous product it is a borrowed one it has been inspired by various kinds of countries तेनो विभिन देशणरे थिभा तांको बिधी व्यवस्था अनुसरे सेमाने को जा करू चंदे तांको कॉंस्टिविशन यबगाँ सही बिधी व्यवस्था अनुसरे तांको रा से गोटो पोईंट को आमें भारतारे आणिचे यह मध्यों गोटे आमरो बेसीज नो सही दुरुष्टिरू भारत तरो विथी व्यवस्था सही देशों कुट कीटिके फोलो कळा भड़िया आमकु लागीव So we shall discuss it in detail later on. Let's move to our next point Yes, point number 4 that is federal system with unitary base भारत एक संगी हो राष्ट्र, भारत एक वोईकी को राष्ट्र यह भीतरे कोड़े दोंदर प्रायर हो है, आजी क्लास परे होई तपिलांकरों से दोंदर होही बनी भारत एक दिश्च जोटरे की बोद federal feature में देर होई ची एड उनेटरी फीचर में देर होई ची जम्तिकी, federal feature एक जम्पुल जो दिया हमें दबा, तले हमें देखी बा, जे, येस, फेडरल feature भीतरे, आमें देखी बा, टू टाइपस अब गोब्मेंट अर देयर, येस, वन इस सेंटरल गोब्मेंट, अनधर वन इस स्टेट गोब्मेंट, टू टाइपस अब इस स्टेट एच्णती के इंदर राष्टरपति थिलावले राज़रे, राजपाड आच्छनती, so there is a clear division of powers among or between the center and state. That's why it is also a federal feature, federal feature आमें तको कहीबा, federalism आमें तको कहीबा, जो अधरे power has been divided, has been distributed, जो अधरे power टी bifurcate है जाए, डिवाइडेड ही जाए, कहा भीतरे? सेंटर याँ पंग स्टेट भीतरे ताको आमें कहीवागोट फेडराल कंट्री और फेडराल स्टेट तेनु भारत पाखेरे सेया ही ची तेनु टू टाइपस अब कम्मेंट अची पावर, स्ची तंक हितरे शुप्रमी estratégद पाखेरे सुप्रेमिश स्टिटुशन नबब hebt बाइड पहम भीतर quéओ लुप्षोटेशन वणलम ーン टीपजय फोफ्टेशन प्यकरे अटल्य । लॺजाबग उपरेडराल फिसली च्चृटा पचेल एंटल्स र Southern भावरे रही ची यार विसेस कीच रिलेशन नाहीं आमार लेजिसलेचर शाहिता So all these are the federal feature of Indian Constitution ताल ये जो थी federal ताल उनिटरी कथा आमे कौन कोहिबा उनिटरी features में ते भारत सम्मी धानर रही ची क्यम थी को को उनिटरी features रही ची आमेड़े की देखी दवा उनिटरी features का था जयते भाला आमे कोहिबा सेदे भाले गुड़ाई उनिटरी features रही ची ये मदेगी टू टाइपस अब गम्मेंट ताची बट सेंटरीज मोर स्ट्रेंगर देन दा स्टेट जदियो federal feature रही ची division of power रही ची टू टाइप गम्मेंट रही ची तथा भी सेंटरीज मोर पाबारफुल देन दा स्टेट ताणू ये गुड़े उनिटरी feature उनिटरी कता कोहिले आमे काण बुझे उनिटरी कता कोहिले के बड़ केंदरा भीमगी सरकार उनिटरी ओईगी का राष्ट्र उनिटरी स्टेट ताणू केंदरा सरकार अधिक पाबारफुल जोटी ताको आमे कोहुची उनिटरी स्टेट ताणू भारत रे federal feature रही बासांगे सांगी उनिटरी फीचर मज़े रही ची केमती ना आम सेंटर होची मोर स्ट्रंगर नेक्स्ट पॉइंट देट इज सिंगिल कंस्टिट्यूशन सारा भारत गोटीय मात्र संबिधान द्वारा परिचलित हब इंटिग्रेटर जुडिसियारी एंड इमर्जनसी प्रभीजन इमर्जनसी प्रभीजन दोरा राष्ट्रपदी चाहिले भारत रह जेकन सी स्थान और कू जेकन सी राज्यों कू से जरूरी कलिनों परिश्थिती खश्रना करे से राज्यों कू सिधा स्टड़क भावरे केंद्ररू शास्टन करी परिवे तरनों जद्दिवा आमा भीतरे रहिची डिवीजन सेंटर आउस्ट्रेट भीतरे तो था पी सेंटर मोर पावरफुल सेथ पाई येटी आमें कोहिवा सेथ पाई आमें येटी कोटे पोईंट अलोचना करीवा जे इंडिया हैज बोथ फेडराल जे उनिटाल और ने वीट्रेटर सेथ पाई जवा जो मनें पोलीटिकलोप्याफी फिलोसोफ़ टेनी कोहनती ही जाम्तिकी प्रफेसर सिवेर काहि public यैई इंडिया सेफ्टराल सेट टीजकोशी फेडराल स्थेट इथाफ़ अलोजकी ग्षसी फेडराल मेरीस जोन्स को हिले, इंडिया फेटरलिजम ए इस बार्गैनिग फेटरलिजम, करने वितरे जब फेटरल स्टेट पाथा पी ता वितरे गुटे रही ना कोटी इंटिर स्टेट रहाओं फिच्र पाशियसके, जम ते कि गन्वाईल एस्टीन को हिले, कोपरटी, फेटरलिजम कोर्परेटी लिजम में आपन लाप्ट की लिजम रहुच था यमें भूला की लिजम बेलान्स पर्ट लिजम रहुची लिजम यह जट कामी को श्रॉच्विग अमेरिका सेवड़े लें लेवेग लाप लम्या लाप्र अट्ट जबता पर अपर अमरता अट्रेंच जए इस फ़िपोर काहिवСТए कि फारिम निह पहना संध और सुमकरा है जो अगरई सOWN धिस आङन और समय कर भाव्मानें c जरी, the Parliamentary system of government is based on the principle of cooperation and coordination, between the legislative and executive organs. Legislative organ on executive organ, by stress on coordination. तक में कभी a parliamentary firm of government. Another one is presidential firm of government. presidential system is based on the doctrine of separation of power, between the two organs. टू ओर्गान्स मानने गटे होची legislative और जटे होची executive legislative होची जिये रूल त्यारी करीव executive होची जिये तको implement करीवे execute करीवे ये दीटे फित्तर जदी relation अची coordination अची, cooperation अची ताले आमें तको कहिवा parliamentary form of government जदी नहीं separation होची ताले आमें तको कहिवा presidential form of government ताले परलेमेंटरी form of government जवठी हामें कहुचू येस लाइक, दे बेस्ट एक्चामपूल इस UK परलेमेंटरी form of government ताको किछिटा फोलो करा हीची इंडियन कोस्टिटूशन रे केमिती हीची, तार फिचर्स मध्य हामें देखिवा तार फिचर्स रे असीवा जए ड्वालेमेंचेक्टी नेत्वative आमें देखिवा हांती豆 이 आपक रे बत प्छी आए आपकर रचाप स्दू आप संसी आप सर्कतिछ में ख्टाव अवान थेश्वी अप्र अपै अफम ढदो पेच्छर कारा है antid youtube parliamentary form of government we have so this parliamentary form of government is one of the ideological basis ideological basis of Indian constitution yes then next point you see integrated and independent judiciary integrated and independent integrated means integrated means there is an integration कहा वितरे भारतर legislative वर्गान एबं judiciary वर्गान वितरे कोटे integration रहीची एबं तार independence मध्यर होईची केतरा खेतररे भारतर judiciary सम्मुदाय भावबरे independently कामों कोरूथ लावड़े केत्तोटी केत्ररे भारत जो जियो अच्छंति सुप्रीम कोट रो मोख्य विचार पति अनेक्स शमयरे आमारे legislative को और्गान को अनेक्स शमयरे से निर्देश दियंति अनेक्स शमयरे से सजेशन दियंति अनेक्स प्रमारे सपथ गण करन तो यह होची इंटेगरेशन मधर उजी इंडिबंडेंज समतर होची जुटी सेरिड़। यह होची अमरोट रोट रुट्अब इनक फीचर यह उति नुटी नुटी परे बारत चोड़ और नकोटि बाखु शुट कुछ नमील परे। So, it is our uniqueness, it is our difference. Then, come to fundamental rights. As we know that six fundamental rights, आएट ईजगर इन डाती हो शचेधald, क्टेकल्भ राती जब ढिम्टाफ हो चुट खोन्वार्डपर्टी हो शची हो 6 डाती आष हो फंडमेंटल जो अर खोन्मेंटल लेकोस्तिकरो इस ठाप्डफ रह दिजो कोई बाषल कोई स्थम्टाटल द्रणु अपर कीजिए अट इनुक फीचर अपिर्पिचर अफ इनुक फीचर इन्टिटिए नियर्जिकल फीचर नेट अंग्सा इनुकर आ खिवा यह संपकरे DPSP रोइची, Directive Principle of State Policy तरम यह DPSP मध्या यह तो पुड़े डिफरेंस अचिवा जंपकरे Fundamental Rights रोची यह भूग DPSP होची भट यह तो बसिक दिफरेंस बेटिन Fundamental Rights and DPSP Basic Difference is Fundamental Rights are justiciable whereas Directive Principles are non-justiciable Fundamental Rights are present in Part 3rd of the Constitution, DPSP are present in Part 4th of the Constitution You see, Fundamental Rights are given to the individual, given to the citizen but DPSP are direction for the state So, we have three kinds of Directive Principles of State Policy like, you see, Socialist Directive Principles of State Policy Gandhiyan Principles of State Policy Liberal or Intellectual Principles of State Policy So, these are the articles These are the articles EPSP okay we shall discuss it later on in detail in our next uh upcoming videos next point you see secularism secularism means no no religion is the national religion of india no religion is national religion jamitiki bharataswamhidhan radhara pachis chavis satis otis a article kudaka swampoorna wabare dharmagath swadhinata katha kaila itana bharata dharma nirabha kharashtra you see next point sovereign socialist secular democratic republic country it is it is present in our preamble it is represented in our preamble that is s s s d r short form is s s s d r sovereign socialist secular democratic and republic uh tano iso jinsa kudiku madhahamu kakir so that is where it base is which of the following statement it sporec écrib the meaning of uh sovereign in that ti市 Freiheit rep ski royaerme k fee paribha it's territory is not being governed by any other foreign countries dake it is no समाजवादी रस्ट्रो, समाजवादी रस्ट्रो, समाजवादी रस्ट्रो, it means its main feature is the society, main motto is the welfare state, welfare state means welfare of the society, okay, so that is socialist. another one that is secular, secular means dharmadirapakya, democratic, ghanatantra, and republic, republic that is you see sadhana tantra, rastra, this is the ideological principle of Indian constitution. what is the difference, democratic and republic, republic means it is a kind of state, it is a kind of country, the chief head of the country is elected directly or indirectly by the people, then and there, that country will be called as republic country, yes, in India, the chief head, the first citizen, of India, that is the president of India, like Draupadi Murmu from Odisha, she is elected indirectly by the people and directly by the electoral college, that's why India is a republic country, so all these are present in our preamble, let me ask you a question, preamble to quote Anita Hitler, from where the preamble has been adopted, from where the preamble has been adopted, from that objective resolution, the concept of preamble has been borrowed, so this point to be noted, the next slide goes, point number nine, you see universal alert franchise, but was it, was it, was it previously, was it basically 18 years? what is it, was it, was it previously, was it 18 years? it may be noted, that before 1989, it was 21 years, 1989, it was 21 years, it was 18 years, but after 1989, it was 18, we have only one identity, we have only one citizenship, that is the citizen of India, we have only one identity, we have only one citizenship, that is the citizen of India, that is the citizen of India, the American like country, that is different things, let me see, next point, independent, like EC, UPSC, PC, AEC, election commission, UPSC, then planning commission, OPSC, OPSC means state PSC, all the people have PSC, in this time, the government has a structure, pratyak state PSC, planning commission, UPSC, center, election commission, center, these all are also, ideological basis of Indian constitution, next very important, that is emergency provision, emergency provision, there are three kinds of emergency provision, one is national emergency, second one is state emergency, third one is financial emergency, so in this context, which is three kinds of emergency, the President of India is empowered to issue, emergency provision, wherever required inside the country, and so on, the question of national importance is not the same, its 352 national emergency question, the question of the regime is the same, the question of the regime is the same, the question of the regime is the same, and the question of the regime is the same, पुरिविजन पुरिविजन बावोदर अटिके समनने ध्यनादवे पुरिषे NO. पुरिविजन पुरिपन पुरिषे लुगैसी पुरिविजन पुरिविजन पुरिफ है को arb eerste पुरिफेLet sick inmans दो गाहिए उटाचो माद रावा है और प्रेंबल स्वाना हो जोत कीं दरपन वलीक हो उच्व प्रेंबल से यक थाची जोस्ट इस सुसेल्ल एकोनोमिक अपु को उचीत् काम्मकच तरम दबा ZAh have to provide the right to participate in election to everyone तरनु एस चबू जिन्सव रहीची आमरा आई जुजगाल बैसे जरे 13. रहारी मध्य आगो को अची next move to our next slide yes you see that is equality अनक समरे समाननता कथा जाते वरले आशे आम हितरे बहुत confusion में रहीची ताकु ने की समाननता कु ने इकरी बहुत डिबेट में रहीची आम हितरे अथा पी it is the part of our constitution equality with positive discrimination equality रहीब एबं equality सहीत पोजीटिव डिस्क्रिमिनेशन रहीब जो मने सामाजी को अनक्रसर जो मने सामाजी को एबंग शिख्या को तो अनक्रसर जो समाज मने से माननक कु शरकेर मोख्य स्रोतर सामील करीवा पाई से माननक कु उचित डिस्क्रिमिनेशन करीवे positive discrimination थांका बे शोदंदर वेवस्था करीवे एक था मेध्य भारतर रहीची भारत शड़ा वन्यों राष्टर मननक करीवे एत्य भी धिवस्था देखिवेक नमिली पारे तरन दिस इउनिकनेस अप अवर इननर कंसेटिशन अप एक्वलिटी विथ पोजिटिव दिस्क्रिमिनेशन तरन दिस फंडमिले राइट्समाज था इचि राइट्समाज था राइट्समाज था इचाहिची दिसे था इचिपनेने अमेज़ तरन श॥ा इचिन्तन रा श॥ानातार आईवो membaktas विश्वास राइजिख ठरीव जाहिची अमें जूठी एक्स्प्रेश करी वे रकती स्वास्री पारे वार है कि इसे पर भिए पर लिब यान इप्राइडरी का आप लिब इटा लिवर्टी का ता मैंट कुए अजो फिर्ण का अदो अमया दो फेडम फ्रीडम का मैंट कुए से लिवर्टी तो सृतंत्र द द फिर्टम मुच वाधिनदा इस्ट का अद पाम इस्टीफी इन परसनल लाइफ इस इस इकल दिवर्ट इवर्ट इवर्टेवर्ट इस प्र्या की इस आज ऑना झाल में अद्लिपूरइब तिव उस्टेटर शर्ट इस स्वाटन्तर में अधर जाना हमुशब के इस तो डिवाट के इस आज नियान थे आजा है पो गुण खिरीवर्ट इ एप्र मिलारलि पका पक्यास ऑटान थी तःथा पी फ्रीडंटथा को ही लागे इडिये वरी पोजिटविटिव थी फूर्डंटटर इडिश्पीडंटर प्रीडंटर इस पावार कि अधर म थे आगोड़ मीनिंग को ची लिवर्टी एट इच रेस्पोन्सिब लिव प्रीडम हो शॉप्रीडम मोर अची मुछा हिले जोट दकी याई आशी liberty लिबर्टी is restricted freedom, responsible freedom अम्य जित्त वड़ा freedom डंक užणीज को रिवा आया इन पर्लाव दोट वन जोड़ा that should not hemper any other freedom ПрOT sesht Aí मुः लिबर्टी का था है डिक भायिंचि liberty is more responsible than freedom okay so constitutionally constitutionally अमा को अम्यरं लिबर्टी का करेंग बेद चलत कैनी तक गणी समय थो इनननल फैल को सपर अण्यों न पराइब होगर फार्रीड मयुट्ब्सके рок कैसे तरह कि यामेर्छा प्राइड़ च्विछ वह भाय रान्त खंजे तरह निक पोड़ पतलुम्हा न श्यूंत भारतर लोको मानने जाइकरी इंटरनाशनल लेपूलर समस्तां को भाय बंदू कुट्टुमों बोल समधन को रिग आउश्चंधी तो इस अवर उनिकनेस्ट ब्रादरोड कथा अमरो रहिची प्रियंबूलर मेंते से कथा रहिची तरुनु अल इस आर यू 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 यू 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 जवर्साल ठा रहिची मजस्तिजिशन toda इए बंदूक trail of AjE मेंकू यू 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 झाल इप्म् सब्सक्राइद पर आफे जरी कहा रा करिए त्लिक एब तो प्रयकर समस्त अर्थ कोर दाव ज़ार रोंड ची सिकुडिक्पू मध्यामे आलोचना करिवा So I request everybody kindly go through the video in detail and in wherever any suggestion you need whenever any clarification you need kindly mention it in the comment box. I must try to discuss it in my next upcoming videos. So I hope you will enjoy this video. I hope the first point is that we will be able to consider this video. I hope you will enjoy this video. Thank you everybody.